हाय फ्रेंड्स, मैं Jageshwar Kumar Samridhi education YouTube channel पर आप सबको स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हिस्ट्री के सीरीज में अगला वीडियो लेकर आप लोग के बीच उपस्थित हूं। पिछले कक्षा में मैंने दोस्तों आप लोग को बताया था जलिया, पिछले कक्षा में आप लोग को चंपारण सत्याग्रह, खेड़ा और आपका अहमदाबाद मिल हड़ताल, इसके बारे में मैंने चर्चा किया था कि ये क्यों किया गया था और इसमें क्या-क्या घटनाएं घटी थी। आज दोस्तों हम लोग देख रहे हैं गांधी के अभ्युदय में Rollet act. चूँकि Rollet act जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन EXAMINATION में आते हैं दोस्तों। तो हुआ यूँ कि जब क्रांतिकारी गतिविधियाँ बढ़ रहा था, चूँकि क्रांतिकारी गतिविधियाँ का दौर चल रहा था और प्रोटेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हो रहा था, उस स्थिति में सरकार जो है वो पुनः अपनी शक्ति को कायम करने के लिए एक कमेटी बनाती है और वो कमेटी सर सिडनी Rollet की अध्यक्षता में गठित किया जाता है और उनको काम दिया जाता है कि आप पता करो कि ये जो क्रांतिकारी गतिविधियां हैं, जो क्रांतिकारी गतिविधियां हो रही है वो कहां-कहां तक फैला हुआ है और इससे कैसे निपटारा किया जा सकता है। सर सिडनी Rollet की अध्यक्षता में चूँकि इस कमेटी का गठन किया गया था, इसीलिए उसके आधार पर उन्होंने जो रिपोर्ट प्रस्तुत किया और उस रिपोर्ट के आधार पर जो एक्ट आया उसी को हम लोग Rollet act कहते हैं दोस्तों। तो Rollet act में क्या हुआ कि एक विशेष न्यायालय की, इस एक्ट के तहत एक विशेष न्यायालय की स्थापना किया गया और उस न्यायालय में विशेष न्यायालय की स्थापना किया गया और उस न्यायालय को अधिकार दिया गया कि आप वैसे साक्ष्यों को मान्य कर सकते हैं जो कानून के अनुसार मान्य नहीं है। मतलब एक विशेष स्पेशल कोर्ट का निर्माण किया गया और उसको पावर दे दिया गया कि आप वैसे साक्ष्यों को भी मान्य कर सकते हैं जो कानून के अनुसार, विधि के अनुसार मान्य नहीं है। प्रांतीय सरकार को असीमित अधिकार और साथ ही साथ जो प्रांतीय सरकार है उसको अधिक पावर दे दिया गया और वह पावर क्या दे दिया गया कि बिना वारंट के तलाशी का, गिरफ्तारी का, बंदी प्रत्यक्षीकरण के अधिकार को रद्द करने की शक्ति दे दी गई। मतलब प्रांतीय सरकार जो है सो बिना वारंट आपकी तलाशी कर सकती है, आपको गिरफ्तार कर सकती है और आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण जो है, जो न्यायालय में उपस्थित करना रहता है, उसके अधिकार जो है उसको वो रद्द कर दिया कर सकता है। इस, इस तरह का पावर्स, इस तरह का अधिकार प्रांतीय सरकारों को दे दिया गया। और नतीजा ये हुआ कि दोस्तों चूँकि ये जो कानून था वो नौ, नौ वकील नौ दलील वाले कानून कहा जा सकता है, इसीलिए इसको काला कानून भी कहा जाता है। चूँकि एकदम बिल्कुल कानून से ऊपर हट के, कानून से हट के, कानून से बिल्कुल कोई मतलब नहीं रख के और इस तरह के घटनाएं की गई, इस तरह का एक्ट लाया गया। यही कारण है कि इसको काला कानून को बोला, काला कानून बोला जाता है।
Rollet act के विरुद्ध सत्याग्रह, चूँकि Rollet act जब पास हो गया दोस्तों तो उसके विरुद्ध सत्याग्रह किया गया और Rollet act के विरुद्ध जो सत्याग्रह किया जाता है उसको pratham Jan Andolan बोला जाता है। तो यहाँ से आपका सवाल उठता है दोस्तों, आपसे पूछा जा सकता है कि pratham Jan Andolan कौन सा था? तो Rollet act के विरुद्ध जो सत्याग्रह किया गया था उसे ही pratham Jan Andolan बोला जाता है। सत्याग्रह 6 अप्रैल 1919 को प्रारंभ किया गया। सत्याग्रह जो है वो आपका 6 अप्रैल 1919 को प्रारंभ होता है और चूँकि यहाँ पे स्पष्ट निर्देश तिथि को लेकर थोड़ा सा भ्रम की स्थिति बन जाती है और हिंसात्मक गतिविधियाँ भी होती है। खास करके पंजाब में आपका इस अमृतसर में, लाहौर में इस तरह की घटनाएँ काफ़ी होती है। पंजाब में स्थिति काफ़ी काबू से बाहर चली जाती है। इस स्थिति को देखते हुए गांधी जी वहाँ जाना चाहते हैं, लेकिन गांधी जी को बॉम्बे भेज दिया जाता है और नतीजा ये होता है कि उस स्थिति को नियंत्रण में नहीं लाया जा सकता है और 9 अप्रैल को नहीं ला पाया। 9 अप्रैल को राष्ट्रवादी नेता सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल की गिरफ्तारी हो जाती है। होता है यूँ दोस्तों कि 9 अप्रैल को अपना जो नेता थे सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल को गिरफ्तार कर लिया जाता है और चूँकि उनकी गिरफ्तारी हो जाती है और सत्याग्रहियों पर गोली चलाया जाता है, इसी चीज़ का प्रोटेस्ट को लेकर, इसी चीज़ का विरोध करने के लिए 10 अप्रैल को इसका विरोध किया गया। और चूँकि सत्यपाल और किचलू को पंजाब से बलपूर्वक बाहर भेजे जाने का प्रयास किया जा रहा था, तो इन बातों को निंदा करने के लिए 10 अप्रैल 1919 को लोग प्रोटेस्ट किया। उसके बाद दोस्तों 13 अप्रैल 1919 को डायर की घोषणा एवं कांड, जब यह स्थिति काबू से बाहर होने गया तो डायर को इसकी जिम्मेवारी सौंपी जाती है और जो डायर है वो क्या करता है, घोषणा करता है कि आप बिना लाइसेंस के बाहर नहीं जा सकते हैं और बिना लाइसेंस के बाहर नहीं जा सकते हैं और तीन आदमी से ज़्यादा आप कहीं इकट्ठा नहीं हो सकते हैं। तो चूँकि डायर ने ये जो घोषणा किया था दोस्तों, इसका प्रकाशन अच्छे तरीके से नहीं हुआ था। ठीक तेरह अप्रैल को उसी दिन अमृतसर जो है वहाँ पे जालियांवाला बाग है, वो उस बाग में वहाँ के जो निवासी थे, जो ग्रामीण थे, बैसाखी पर्व मनाने को लेकर बैसाखी पर्व मना रहे थे और बैसाखी पर्व मनाने को लेकर उस बाग में इकट्ठा हुए थे और अपना पर्व शांतिपूर्वक से मना रहे थे। उसी बाग में दोस्तों कुछ नेता जो है वो शांतिपूर्वक तरीके से इस एक्ट की निंदा कर रहे थे, इस एक्ट पर प्रस्ताव पारित कर रहे थे, मतलब बैठक कर रहे थे और सारा कुछ शांतिपूर्ण तरीके से चल रहा था। लेकिन चूंकि डायर जो घोषणा किया था उस घोषणा से उन लोग अनजान थे दोस्तों, और जब उस घोषणा से अनजान थे, वहाँ पे बहुत सारे बूढ़े थे, बच्चे थे, महिलाएं थी जो कि बैसाखी पर्व को मना रहे थी। और डायर को जब ये पता चला तो डायर को लगा कि नहीं, इन लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं और हमारी घोषणा का उल्लंघन कर रहे हैं। और नतीजा ये हुआ कि दोस्तों उस बाग को सैनिकों से पूरा टुकड़ी, सैनिक की टुकड़ियों से घेर लिया गया और घेर ले लेने के बाद अंधाधुंध गोलियां चलाई गई दोस्तों, जिसमें बहुत सारे निहत्थे, बहुत सारे बच्चे, महिलाएं, बूढ़े बुजुर्ग मारे गए। और उस समय अगर डायर चाहता तो जो उस भीड़ को तितर बितर कर सकता है, कर सकता था, लेकिन डायर यह ना करके अंधाधुंध गोलियां चलाने का आदेश देता है, जिसमें लगभग एक हज़ार लोग मारे जाते हैं दोस्तों। और इस चीज़ की काफ़ी भर्त्सना होती है, काफ़ी उसका विरोध होता है और काफ़ी निंदा की जाती है। और उसके विरोध के स्वरूप, उसके प्रोटेस्ट में, उसके अगेंस्ट में रविन्द्रनाथ टैगोर अपना नाइटहुड की उपाधि त्याग देते हैं। साथ ही साथ शंकर राम नागर वायसराय की कार्यकारिणी से त्यागपत्र दे देते हैं। तो ये दो घटनाएं काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि वापस कर देते हैं इस घटना के विरोध में, और शंकर राम नागर जो उसमें वायसराय की कार्यकारिणी में सदस्य थे वो अपना त्यागपत्र दे देते हैं। अठारह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को गांधी जी ने सत्याग्रह समाप्ति की घोषणा कर दी। चूँकि स्थिति काफ़ी अनियंत्रित हो गया था, इस चीज़ को देखते हुए गांधी जी को लगा कि अब इस सत्याग्रह को आगे कंटिन्यू कंटिन्यू कर पाना काफ़ी मुश्किल है, इसीलिए उन्होंने अट्ठारह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को सत्याग्रह समाप्ति की घोषणा करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे एक पॉइंट आपको याद रखना है कि उधम सिंह, जिस जिन्होंने अपना नाम राम मोहम्मद सिंह आज़ाद रखा था, उन्होंने लेफ्टिनेंट गवर्नर माइकल ओडायर की हत्या कर देती है और फलस्वरूप उन्नीस सौ चालीस में उन्हें फांसी की सज़ा दे दी जाती है। दोस्तों, चूँकि ये काफ़ी निंदनीय घटना थी, एक काफ़ी निंदनीय कांड था, तो इसको इसकी समीक्षा करने के लिए एक आयोग बनाया जाता है, हंटर आयोग, जिसको चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को गठित किया गया। इसका उद्देश्य क्या था दोस्तों इस आयोग का? बॉम्बे, दिल्ली एवं पंजाब में हुए उपद्रवों के कारणों की जांच करना और उससे निपटने का उपाय सुझाना। पता आयोग को बताया गया कि आप बॉम्बे, दिल्ली और पंजाब में जो घटनाएं घटी है उसकी जांच कीजिए और उसका निराकरण क्या हो सकता है, उसका समस्या का समाधान निकालिए। दोस्तों, इस आयोग में तीन भारतीयों को भी स्थान दिया गया, तीन भारतीयों को भी शामिल किया गया। कभी-कभी क्वेश्चन में पूछा जाता है कि हंटर आयोग में जो भारतीय शामिल थे वो निम्न में से कौन थे या निम्न में से कौन नहीं थे। तो दोस्तों तीन हैं जिनका नाम आपको याद रखना है। सर चिमनलाल हरीलाल सीतलवाड़ा पहला व्यक्ति थे, दूसरा थे पंडित जगत नारायण और तीसरा थे सरदार साहिबजादा सुल्तान अहमद खान। तो ये तीनों व्यक्ति का नाम आप याद रखेंगे दोस्तों, ये तीनों जो है सो हंटर आयोग के सदस्य थे। दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है, चूँकि हंटर आयोग की जो जांच पड़ताल थी, वो रिपोर्ट था, उससे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस संतुष्ट नहीं होते हैं और वे एक अपना निजी कमेटी तैयार करते हैं, गैर सरकारी कमेटी बनाते हैं और वो खुद से इस घटना की जांच करते हैं। तो कभी-कभी क्वेश्चन पूछ देता है दोस्तों कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस jaliyawalabagh hatyakand की जांच के लिए जो कमेटी बनाई थी, गैर सरकारी समिति जो बनाए थे, उसमें कौन-कौन से लोग शामिल थे। तो दोस्तों उसमें मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, अब्बास तैयब जी, एम आर जयकर और गांधी को शामिल किया गया था। तो ये नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको आप ध्यान में रखेंगे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा स्थापित गैर सरकारी समिति जिसका उद्देश्य jaliyawalabagh hatyakand का जांच करना था, उसमें कौन-कौन से सदस्य शामिल थे। तो दोस्तों ये था आपका वीडियो, और अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर कीजिए दोस्तों। और मैं चाहूँगा कि वीडियो को आप क्रम से देखें दोस्तों, ताकि आपके पढ़ाई में कंटिन्यूटी बने, आपको इंटरेस्ट बना रहे। और दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप अगर कॉम्पिटिटिव EXAMINATION की तैयारी कर रहे हैं तो please Samridhi education YouTube channel को आप सब्सक्राइब कीजिए और निरंतर इस तरह का वीडियो आपको मिलता जाएगा दोस्तों। अभी पॉलिटी और हिस्ट्री का वीडियो आपको मिल रहा है, आगे हम लोग और सब्जेक्ट का भी वीडियो स्टार्ट करेंगे, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।